ओके तो cuet pg वाले स्टूडेंट की तरफ से लगातार मैसेज आ रहा है कि भैया कब तक हमारा रिजल्ट आएगा और कब तक आप यूनिवर्सिटी के लिए रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो साथियों मैं आप लोगों की बता दूं, आपकी जो प्रोविजनल आंसर की है वह आ चुकी है और आपका जो रिजल्ट है मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपका थर्ड वीक ऑफ अप्रैल में आ जाएगा। आपका थर्ड वीक ऑफ अप्रैल में आ जाएगा, यानी कि आपका अट्ठारह तारीख से लेकर के पच्चीस तारीख के बीच में कभी भी रिजल्ट आ सकती है। तो ये मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है। तो आप लोग यहाँ पे एक आर्टिकल में देख सकते हो, यहाँ पे आर्टिकल वालों ने ये मेंशन किया है कि आपकी जो रिजल्ट है वो आपकी हाफ लेटर ऑफ अप्रैल यानी कि आपका अट्ठारह तारीख से लेकर के पच्चीस तारीख के बीच में कभी भी रिजल्ट आ सकती है। तो ये यहाँ पे एक बेसिक अपडेट है आप लोगों के लिए। और दोस्तों एन टी ए ने ऐसा कहीं भी मेंशन नहीं किया है कि आपकी जो रिजल्ट है वो अट्ठारह तारीख से लेकर के पच्चीस तारीख के ही बीच में आएगी। लेकिन दोस्तों ये एक अनुमानित डेट है कि आपकी जो रिजल्ट है अट्ठारह तारीख से पच्चीस तारीख के बीच में आ जाएगी। अब कैसे आएगी आप लोग को मैं बताता हूँ। जैसे कि आप लोग का प्रोविजनल आंसर की आप लोग का अपलोड हो चुका है, यानी कि छः अप्रैल को आप लोग का प्रोविजनल आंसर की आ गया है। आप अपने आंसर की को मिला सकते हो। और दोस्तों आपकी जो आंसर की आने के बाद आपकी मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि बीस दिन के अंदर आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो इस हिसाब से अनुमान लगाया जा सकता है कि आपकी जो रिजल्ट है अठारह तारीख से लेकर के पच्चीस तारीख के बीच में आ जाएगी। बाकी दोस्तों और भी आप ज़्यादा अपडेट लेना चाहते हो तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग एम जगदीश कुमार जी को ट्विटर पर जरूर फॉलो कर लेना। हमारे एम जगदीश कुमार जो है, हमारे एम जगदीश कुमार दलाल चाचा जो हैं, उनको आप लोग जरूर ट्विटर पर फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ट्विटर पर ही सबसे पहले कोई भी अपडेट आती है और उसके बाद ही कोई यूट्यूबर हो या फिर कहीं पर भी उस नोटिफिकेशन को, मैसेज को पब्लिश किया जाता है। तो सबसे पहले आप अगर मैसेज को पाना चाहते हो तो एम जगदीश कुमार जी को आप ट्विटर पर जरूर फॉलो कर लीजिएगा, तो और आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा भी रहेगा अगर आप ट्विटर पर उनको फॉलो किए रहिएगा तो। और आप लोग का एक बहुत ही बड़ी क्वेश्चन था कि हम कब तक यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता है आपका, तब तक आप यूनिवर्सिटी के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाओगे। और दोस्तों अगर आपका रिजल्ट पच्चीस अप्रैल तक आ सकता है तो ये मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपकी यूनिवर्सिटी के लिए जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वह स्टार्ट हो जाएगी, मतलब आप यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है अगर आपका रिजल्ट पच्चीस अप्रैल तक आ जाता है तो उसके बाद आप लोग फर्स्ट वीक ऑफ मई में आप लोग रजिस्ट्रेशन आराम से कर पाओगे, यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ मई में आपकी सारी यूनिवर्सिटी के लिए रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हो जाएगी और आप आराम से यूनिवर्सिटी के लिए रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। तो ये एक बेसिक अपडेट था आप लोगों के लिए इस वीडियो में। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि cuet से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो मैं आपको सबसे पहले दे दूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।